आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
वीडियो में हम ट्वेल्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट की चैप्टर नंबर 4 determinants की एक्सरसाइज 4.3 करने जा रहे हैं। इसमें एरिया ऑफ ट्रायंगल के बारे में डिस्कस करेंगे हम इस एक्सरसाइज में। एरिया ऑफ ट्रायंगल्स, देखिए हम छोटी क्लासेस में हम पढ़ते आए हैं। बेसिकली जो इसका फार्मूला होता है, अगर हमें बेस एंड हाइट दी हो तो one by two base into height होता है किसी भी ट्रायंगल का जो एरिया होता है। और भी हमने किया है, अगर हम इक्विलेटरल ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो वहाँ पे क्या होता है, पर्टिकुलर ट्रायंगल की root three by four into A square. अगर हमें तीनों साइड दी हुई हैं, तीनों साइड दी हुई हैं तो हमारे पास क्या था, हम एस निकाल के S into S minus A S minus B into S minus C and square root, ये भी हमने निकाला है, ठीक है। और टेंथ क्लास में हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाला था। अगर हमें कोऑर्डिनेट दिए हों, यहाँ पे भी हम कोऑर्डिनेट की बात कर रहे हैं, अगर कोऑर्डिनेट दिए हों तो हमारे पास था one by two X one Y two minus Y three, X two Y three minus Y one and plus X three Y one minus Y two, ठीक है। ये फॉर्मूला हम टेंथ क्लास में कर चुके हैं। अब जो ये एक्सप्रेशन है इसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, one by two X one Y one X two Y two X three Y three one one one, ठीक है। अगर किसी ट्रायंगल के हमें कोऑर्डिनेट दिए हों X one Y one X two Y two and X three Y three, अगर हमें कोऑर्डिनेट दिए हुए हैं तो हम उनको इस तरह रिप्रेजेंट कर सकते हैं और इसको जब हम ओपन करेंगे तो हमारे पास यही फार्मूला जनरेट होता है, ठीक है। सॉल्व करके भी देख लें, वन बाई टू अगर हम इससे एक्सपेंड कर रहे हैं तो हमारे पास एक्स वन ये कॉलम और ये रो गया, Y two minus Y three बनता है, ठीक है। फिर माइनस यहाँ पे इससे करते हैं तो माइनस का एक्स टू बना यहाँ पे, अब क्या बनेगा, ये कॉलम ये रो और ये कॉलम गया तो क्या बना, Y one Y one minus Y three. देखिए हमने ये छोड़ दिया और ये छोड़ दिया, तो y one minus y three and then x three, expand हमने कॉलम से किया था, एक्स थ्री ये और ये, y one minus y one minus y two. अब यहाँ पे तो हमारे पास माइनस नहीं था, तो यहाँ पे जो होगा इसको चेंज किया है इन्होंने, one by two into x one y two minus y three, इसका चेंज करेंगे तो माइनस इधर आ जाएगा, एक्स टू ये हो जाएगा y three minus y one and x three y one minus y two. ठीक है, याद करना अब इसमें कोई बड़ा मुश्किल नहीं है। पहले x one x two x three बाहर तो यही होंगे, फिर वन के बाद क्या आता है टू थ्री, तो y two minus y three, two के बाद थ्री वन, ठीक है टू थ्री वन, क्योंकि वन टू थ्री ही है हमारे पास यहाँ पे, और फिर थ्री के बाद क्या दोबारा वन एंड टू, बड़ा इजी है। ठीक है, दूसरा इसके बाद जो एरिया होता है वो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होगा। एरिया जो लेंगे हम क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे, क्योंकि एरिया जो होता है हमेशा पॉजिटिव वैल्यू होता है, नेगेटिव तो कभी हो नहीं सकती। दूसरी बात यहाँ पे ध्यान रखने वाली क्या है कि अगर हमारे पास कोई तीन पॉइंट कोलिनियर है, कोलिनियर का मतलब वो एक ही लाइन पे है, कोलिनियर, अगर कोलिनियर पॉइंट्स हैं तो उनका एरिया हमारे पास क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। फिर ट्रायंगल तो इनसे बन ही नहीं रही है, अगर ट्रायंगल नहीं बन रही है तो it means triangle का, अगर हम ट्रायंगल इसको बनाना चाहें तो उसका एरिया क्या आ जाएगा हमारे पास, ज़ीरो बन जाएगा। ये चीज़ें हमने ध्यान में रखनी है। चलिए ये था इसका इंट्रो पार्ट था। अब हम इसके क्वेश्चन को करते हैं। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन इसके तीन पार्ट हैं, वो सोल्व करते हैं फॉर्मूले से जो अभी हमने किया है, one by two x one y two minus y three वाला। यहाँ पे हमारे पास जो वर्टिसेस हैं means x one y one हमें दिए हुए हैं, ये एक्स टू वाई टू है और यहाँ पे हमारे पास एक्स थ्री वाई थ्री हो गया। तो area of, area of triangle, ठीक है, क्या बनेगा, one by two, one by two x one, x one means one, x one x two, x one y one हमारा क्या हो गया जीरो, एक्स टू हमारे पास क्या है सिक्स जीरो और x three four three, x one y one x two y two x three y three और वन वन वन, यही था फार्मूला। ठीक है, सॉल्व कर दीजिए। एक्सपेंडिंग आपकी मर्जी है किससे हम एक्सपेंड कर रहे हैं।
एक्सपेंडिंग बाय, अगर हम कॉलम सी टू से एक्सपेंड करते हैं by C two, expanding by C two, क्योंकि ये हमारे पास क्या है, दो जीरो हैं, उनके साथ तो जो वैल्यू होगी वो सारी की सारी जीरो हो जाएगी। तो क्या, क्या लिखेंगे हम, वन बाई टू जीरो जीरो, ये गया, हमने ये छोड़ दिया, क्या बचा six into one six minus का फोर वन जा फोर हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है हमारा, आ, ये नेगेटिव होगा क्योंकि हमारे पास ये एलिमेंट कौन सा है, टू वन है, तो हम इसके साथ क्या लगाते हैं, माइनस लगाते हैं। फिर ये है टू टू, तो ये बन जाएगा प्लस का ज़ीरो इंटू ज़ीरो इंटू, ये रो छोड़ेंगे और ये कॉलम छोड़ेंगे तो वन इंटू वन माइनस का फोर इंटू वन फोर हो जाएगा। और उसके बाद ये है हमारे पास third row second column expand करेंगे तो क्या बनेगा हमारे पास, माइनस का three into this and this, क्या बना one into one one minus का सिक्स इंटू वन सिक्स, ठीक है। पॉजिटिव के लिए हमने एब्सोल्यूट वैल्यू लेनी है इसलिए मॉडुलस लिया है हमने। यहाँ पे क्या बन जाएगा वन बाई टू, ये तो हमारे पास ज़ीरो ही हो गया, ठीक है, ज़ीरो प्लस का ज़ीरो और ये हो जाएगा माइनस थ्री इंटू माइनस का फाइव, तो वन बाई टू यहाँ पे बन गया, क्या बना हमारा प्लस का फिफ्टीन बन गया, प्लस का फिफ्टीन, तो आंसर हमारे पास कितना हो जाएगा फिफ्टीन बाई टू यूनिट्स। इन्होंने नहीं दी हुई हैं, जो भी होंगी इसमें, तो फिफ्टीन बाई टू यूनिट्स इसका क्या हो जाएगा, एरिया हो जाएगा। अगर यहाँ पे माइनस भी आ जाता तब भी हमने क्या लेना था, प्लस लेना था, ठीक है। सेकंड में इसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, area of triangle, area of triangle क्या बनेगा वन बाई टू, इसको determinants के रूप में अगर हम लिखेंगे तो x one y one, x two y two, x three y three, one one one, क्या हो जाएगा, किससे एक्सपेंड करें हम, एक्सपेंडिंग किसी से भी कर सकते हैं, एक्सपेंडिंग बाय, मान लीजिए हमने रो वन से ही एक्सपेंड अगर हमने किया है तो क्या बन जाएगा वन बाई टू, टू, टू से हमने टू एलिमेंट लिया, ये कॉलम छोड़ दिया, ये रो छोड़ दिया, तो क्या बनेगा वन इंटू वन वन माइनस का एट इंटू वन एट, फिर माइनस का seven, this this one into one minus ten हो जाएगा और प्लस का वन ये, ये जाएगा तो क्या बनेगा एट वन जा एट माइनस का ten. This is our एक्सप्रेशन क्या बन गया, वन बाई टू, ये है वन माइनस एट, माइनस का सेवन, माइनस सेवन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का कितना बन जाएगा फोर्टीन, वन माइनस टेन माइनस का नाइन हो गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस का कितना हो जाएगा sixty three, eight minus ten that means minus two है, माइनस टू को इसमें वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा, माइनस का टू बन गया। अब हमारे पास one by two minus plus के तो सिक्सटी थ्री हो गए, माइनस के कितने हो गए हमारे पास से सिक्सटीन हो गए, माइनस का सिक्सटीन प्लस का सिक्सटी थ्री, माइनस कर दीजिए, क्या बचेगा वन बाई टू प्लस का फोर्टी सेवन बच गया, और वैल्यू लेंगे तो हमारे पास forty seven by two units हमारे पास इसका क्या आ गया, एरिया आ गया। बड़ा ही सिंपल है। चलिए नेक्स्ट में करते हैं हम area of triangle. Area of triangle one by two determinant के रूप में अगर हम लिखें तो क्या बनेगा, X one Y one, X two Y two, X three Y three, one one one, तो क्या बन जाएगा, expanding, expanding by R one से ही एक्सपेंड कर लेते हैं तो हमारे पास बन जाएगा ये one by two, one by two minus two into minus two, ये कॉलम और ये रो छोड़ेंगे तो वन इंटू टू टू हो गया, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, प्लस का कितना हो गया एट हो गया। उसके बाद माइनस माइनस ये क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा, क्योंकि आ, हमारे पास फर्स्ट रो सेकंड एलिमेंट है तो माइनस वन की पावर जो सफिक्स हम ऐड करते थे, प्लस का थ्री बन गया, इंटू दिस इंटू दिस, ये छोड़ दिया हमने, one into three three minus minus plus हो गया। उसके बाद प्लस वन इंटू ये कॉलम और ये रो गई, minus eight into three minus का ट्वेंटी फोर और माइनस वन की वजह से प्लस हो जाएगा, वन इंटू टू प्लस का क्या बन गया, टू बन गया। सॉल्व कीजिए, वन बाई टू एट और टू टेन, टेन को माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का ट्वेंटी, थ्री वन फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया, माइनस का कितना बचा, माइनस का ट्वेंटी टू बच गया। अब यहाँ पे वन बाई टू माइनस के तो थर्टी टू हैं हमारे, माइनस के थर्टी टू और प्लस का कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। वन बाई टू क्या बचा, माइनस का ट्वेंटी, बट एब्सोल्यूट वैल्यू ले रहे हैं तो हमारे पास ये वैल्यू कितनी बन गई, एब्सोल्यूट है तो प्लस वो करेंगे, माइनस ट्वेंटी और ये माइनस का फोर्टी टू बनना चाहिए। यस, माइनस का फोर्टी टू है तो क्या बचेगा, माइनस का थर्टी बचा। अब ये हमारे पास क्या है, एब्सोल्यूट वैल्यू लेंगे तो क्या बनेगा, पॉजिटिव ले लेंगे हम, इसको सोल्व करेंगे तो किसके बराबर हो गया, फिफ्टीन के बराबर, फिफ्टीन यूनिट्स इसका एरिया आ गया। ठीक है, तो बहुत ही आसान है और एग्ज़ाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस ज़रूर ही आ जाता है। तो चलिए इस वीडियो में हम इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।